उधमपुर के बारे में आ, क्या भविष्यवाणी आप करेंगे या ये कहा जाए क्या पेशनगोई आपकी रहेगी? आपका तजुर्बा मुजफ्फर साहब क्या कह रहा है? अब टीवी स्क्रीन पर भी आप देख सकते हैं कि किस तरह से अब ईवीएम की जो मशीनें हैं वो एक तरह से पैक होना शुरू हो गई हैं और जो काउंटिंग का जो अमला है वो अमला अब एक तरह से तैयारी कर रहा है कि जल्द से जल्द अपने इस काम को फौरन निपटाया जाए और यहां से निकला जाए। जिन पोलिंग बूथ पर अब वोटर्स नहीं है, शाम के छह बज चुके हैं, डेडलाइन पूरी हो चुकी है। अब यहां से वोटिंग अमला अपनी तमाम तैयारी के साथ निकलने की तैयारी कर रहा है और इसके बाद ईवीएम मशीनों के साथ ये अमला सिक्योरिटी के साथ एक तरह से यहां से एक तरह से निकल जाएगा। तो ये तस्वीरें भी आप देखिए, जम्मू के कठुआ से तस्वीरें आ रही हैं, जहां पर अब बस आखिरी कहिए कि एक मरहला एक तरह से बचा हुआ है और इसके बाद इन ईवीएम मशीनों के साथ ये अमला सिक्योरिटी के साथ यहां से निकलेगा और तमाम उम्मीदवारों की किस्मत एक तरह से ईवीएम में कैद हो गई है। किस उम्मीदवार, किस पार्टी और किस जमात के हक में लोगों ने और वोटर्स ने फैसला किया है, ये एक तरह से अब चार जून को ही पता चलेगा, जिस दिन नतीजे आना शुरू होंगे। मैं मुजफ्फर साहब, मेरी आवाज आप तक आ रही है?
जी जी, मैं सुन रहा हूँ।
मैं मुजफ्फर साहब यही कह रहा था कि अब तो ईवीएम बंद हो गई, किस्मत का फैसला चार तारीख होगा। आपका तजुर्बा अब क्या कह रहा है? आप खुलकर बोल सकते हैं, क्योंकि अब अभी तक यह था कि अभी हार और जीत की बात ना की जाए, लेकिन अब यहां से खुलकर बोला जा सकता है, क्योंकि नेशनल कॉन्फ्रेंस ने बहुत मेहनत की है इस सीट पर इंडिया अलायंस के उम्मीदवार को जिताने के लिए।
अबू हुरैरा साहब, वो जो गदगन लगी है एग्जिट पोल की, वो आप पे लगी है, मुझ पे नहीं।
जी। <laughs> जी जी।
मैं।